आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का दौरा बहरीन। सिपह सालार की बहरीन के बादशाह हमद बिन ईसा समेत दीगर हुक्काम से मुलाकातें।
लो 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 सुना क्या?
ये कोई तरीका है भीख मांगने का?
ये तो अच्छी बात है कि जैसे बाकी इंसान हैं, पाकिस्तानियों के भी दो हाथ हैं, तो दो ही हाथ से भीख मांग, अगर इनके चार पांच हाथ होते पांचों से भीख मांगते। पाकिस्तानी और कोई काम अच्छी तरीके से करें ना करें, भीख मांगना, आतंकवाद फैलाना और अपने बच्चों से झूठ बोलना, इसमें पाकिस्तानियों का कोई कंपैरिजन नहीं है वर्ल्ड वाइड।
दिल बड़ा दुखता है सर, इस्लाम के नाम पर यह मुल्क बना है, इज्जत से जिंदगी गुजारने के लिए यह मुल्क बनाया गया था। इन्होंने हमें जिल्लत की पस्तियों में फेंक दिया है, एक एक रोटी का मोहताज कर दिया इन्होंने।
मुल्क की मईशत को तबाह बर्बाद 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 कर दिया।
नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। तो दोस्तों जैसा कि आपने इंट्रो में देखा, Pakistan का आर्मी चीफ यानी कि आसिम मुनीर इस समय अरब देश यानी कि बहरीन में है और वहाँ पे क्यों गया है वो तो हम सब जानते हैं, क्योंकि पाकिस्तानियों के पास में और तो कोई काम है नहीं। जैसा कि मेजर गौरव आर्य सर बोलते हैं कि पाकिस्तानियों को सिर्फ भीख मांगना या फिर दुनिया में आतंकवाद फैलाना या फिर इनको जज्बा, इसके अलावा और कुछ नहीं आता। तो हो सकता है कि जो Pakistan का आर्मी चीफ गया है तो वो भीख ही मांगने गया होगा। और अब बात करते हैं Pakistan जो आजकल India के अंदर चल रहा है Maldives को लेके, तो इस पर भी कुछ पाकिस्तानी भाई मज़े ले रहे हैं कि Maldives से India के हाथ से निकल गया, लेकिन ये भिखमंगे शायद भूल चुके हैं कि Maldives ये वही देश है जिसको हमेशा India ने मदद की हर बुरे हालात में इसके में। और Maldives आज भी India से मदद मांगता है, ज़मीनी मदद, कि भाई हमें कुछ ज़मीन दे दो, क्योंकि बताया जाता है कि Maldives बहुत जल्दी डूबने वाला है, क्योंकि इसके जो आइलैंड है उसकी जो ज़मीन है वो सिर्फ समुद्र तल से एक मीटर ऊपर है। जैसे जैसे समुद्र का पानी बढ़ता जाएगा, समुद्र मतलब वाटर लेवल बढ़ेगा, ये डूब जाएगा, तो इनको ज़मीन की ज़रूरत पड़ेगी। आ, लेकिन चलते हैं इस वीडियो की तरफ, लेकिन उससे पहले अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना।
शाहिद साहब, एक तवील अरसे आपने India के साथ सारे आपके ज़ाहिर ट्रैक टू भी और वैसे खुद आप वज़ीर इत्तिलाआत भी रहे और कारगिल के दिनों में वज़ीर इत्तिलाआत भी थे और उससे पहले
ट्रैक टू सबसे पहले मैंने शुरू किया था। और सबसे पहले मैंने कॉलम शुरू किया था इंडियन अखबारों में, आपको याद है एटीज़ में, वो Hindustan Times, Times of India वगैरह।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। अब मुझे ये बताएं कि इस तरह की और वहाँ के ज़ाहिर है कि जो फॉरेन ऑफिस के साथ और के ब्लॉक और सारा जो है उनके लोगों को आप अच्छी तरह समझते भी हैं, आपका south block, के ब्लॉक तो कहीं और है।
जी जी south block, हाँ, हाँ,
अच्छा एनीवे, तो मैं साउथ ब्लॉक के, तो अब मैं सिर्फ आपसे ये पूछना चाह रहा हूँ कि वहाँ पर क्या है इस वक्त सोच, मतलब है कि भूटान के हवाले से, चाइना के हवाले से, सार्क को उन्होंने ख़त्म कर दिया, Maldives में क्या हुआ है, बांग्लादेश डिस्टेबलाइज हुआ हुआ है, अफगानिस्तान उनका मतलब, मतलब
देखिए ना जो ये कोल्ड वॉर अब जनूबी एशिया में
अगर नहीं, मैं आपसे ये पूछूं, अगर आप इस वक्त साउथ ब्लॉक में बैठे हों तो आप क्या सोच रहे होंगे, सब अच्छा है?
मैं ये सोच रहा हूँ कि एक छोटा सा जजीरा है जिसकी 10 लाख आबादी है, जिसका नाम है Maldives. उसके सदर मोहम्मद मुइज़ ने पूरा इलेक्शन कैंपेन चलाया, India आउट, टी शर्ट पहन के, और वो जमहूरी तरीके से मुंतखब सदर है और आज वो सदर शी जिनपिंग के साथ खाना खा रहा है बीजिंग में, ज़ियाफत।
और जियो स्ट्रेटेजिक पोजीशन Maldives की।
जियो और उसने कहा कि हम चीन के साथ खड़े हैं।
Maldives ने ऑलरेडी बहुत पहले, आज से 20 साल पहले, 15 साल पहले लगभग, भारत से रिक्वेस्ट करा था कि हमें जमीन दीजिए। आप जाके इंटरनेट पर सर्च करिएगा, आप इंटरनेट पर सर्च करिए, भारत से यह रिक्वेस्ट करा था कि हमारे आइलैंड्स 90% उनके आइलैंड्स हैं जिनमें फ्लडिंग होती है, और 90% से लेकर 95%, 95% उनके ऐसे आइलैंड हैं जो कि पानी से सिर्फ 1 मीटर ऊपर हैं और बना रखे हैं गजब के रिजॉर्ट्स। जो मैडम कह रही थी ना, बड़े फाइव फाइव स्टार शानदार हैं, ये सारे डूबने वाले हैं। वाटर लेवल बढ़ेगा ओशन का, there will be no Maldives tomorrow. इसलिए Maldives चाहता भारत से कि हमें ये मिल जाए, वो मिल जाए, ऐसा कर दो। उन्होंने जमीन की बात करी है, इसका एक फॉर्मल प्रपोजल आया था Maldives की तरफ से। और India को Maldives के लोगों ने, जो पुरानी हुकूमत है उनकी, पुरानी सरकार है, उन लोगों ने पता क्या बोला है, India is our 911। America में होता है ना, you dial 911 emergency, तो उन्होंने बोला भैया India हमारा 911 है, तुम लोगों ने क्या बकवास कर दी, क्या भंड मार दिया तुम लोगों ने ऐसा बकवास करके भारत के बारे में। जब हम लोग फंसते हैं, जब हमारे पास पीने को पानी नहीं होता, हमारे पास पैसे नहीं होते, हमारे पास वैक्सीन नहीं होती कोरोना की, जब हमारे ऊपर कोई प्रॉब्लम आ जाती है, जैसे कू हो गया हमारे ऊपर, कोई चढ़ दौड़ा हथियार लेके हमारे ऊपर, तो कौन हमें बचाता है? India बचाता है, भारत बचाता है। और जो तुम्हें बचाता है, जो तुम्हारे संकट हरता है, तुम उसी के लिए अपशब्द का इस्तेमाल कर रहे हो। ये Maldives वाले खुद आपस में आजकल बातें कर रहे हैं दोस्तों। तो दोस्तों वो दिन बिल्कुल दूर नहीं है जब lakshadweep का, lakshadweep का क्यों, अंडमान को देखिए आप, lakshadweep, तमिलनाडु में आइलैंड्स हैं, केरल में आइलैंड्स हैं, महाराष्ट्र में आइलैंड्स हैं, आइलैंड्स की कमी है। आइलैंड्स सब कॉन्टिनेंट कहते हैं भारत को।
Maldives के प्रेसिडेंट चाइना के विजिट पर हैं। ये विजिट एक ऐसे वक्त में हो रहा है कि जिस वक्त इससे पहले India और Maldives के बीच एक नया इशू, एक बहुत बड़ी एस्केलेशन सामने आई, जिसमें India की तरफ से बाकायदा एक कैंपेन चलाई गई कि boycottmaldives। और सिर्फ यही नहीं कि जुबानी जमा खर्च था, बल्कि इसमें हमने देखा कि हजारों की तादाद में बुकिंग्स कैंसिल हुई और टिकट्स कैंसिल करवाई गई। तो Maldives के जो टूरिज्म है उसके ऊपर जो फर्क पड़ रहा है और पड़ने वाला है, उसके ऊपर वहां के लोग भी चीख उठे और वहां के फॉर्मर एमपीज और इसके अलावा मिनिस्टर्स और अथॉरिटीज ने ये कहा कि जो कुछ हुआ है वो गलत हुआ है। ये सब तो हम आपके सामने रखते रहे हैं, लेकिन अब वहां की डिफेंस मिनिस्टर, जो फॉर्मर डिफेंस मिनिस्टर हैं, वो भी बोल उठी हैं और उन्होंने ये कहा है कि India हमारे लिए एक जो रेस्क्यू मिशन है उसकी तरह है और हमेशा हर मौके पर India ने हमारी मदद की है। ये एक बहुत बड़ी बात है। देखिए, ये कहना, इसकी वजह यह है कि उनका ये कहना था कि हमारे लिए आवर 911 कॉल, यानी देखिए जब कोई आ, किसी को बचाने के लिए पहुंचता है तो उससे पहले नंबर डायल किया जाता है नौ ग्यारह नाइन वन वन। तो उन्होंने कहा कि हमारे लिए जो है ये India इस तरीके से हैसियत रखता था कि हमने जब भी कोई हमें मुश्किल पड़ती थी तो India को कॉल किया जाता था, तो आवर 911 कॉल India. वहां के एक एमपीए का ये कहना है कि हम अपने प्रेसिडेंट पर जो है वो कॉन्फिडेंस नहीं रखते और ये बात इतनी ज्यादा बड़ी है कि प्रेसिडेंट मुइज़्ज़ू के खिलाफ जो है नो कॉन्फिडेंस लाना चाहिए, हमें उनके ऊपर कॉन्फिडेंस नहीं। अब जाहिर है कि ये वहां की ऑपोजिशन पार्टी कह रही है, लेकिन वहां के इस वक्त पॉलिटिक्स में ये कुछ चल रहा है Maldives की कि उनकी जो अपोजिशन पार्टीज हैं वो ये कह रही हैं कि प्रेसिडेंट मुइज़्ज़ू को रिमूव किया जाए, उनके खिलाफ नो कॉन्फिडेंस वोट लाया जाए, क्योंकि ये जो कुछ हुआ है ये सही नहीं हुआ और हम समझते हैं कि इससे Maldives की जो इकोनॉमी है उससे बहुत ज्यादा उस पर फर्क पड़ेगा। दिलचस्प सूरत हाल ये है कि इजराइल भी इसमें बोल उठा है। अच्छा, अब इजराइल ने कहा क्या है? इजराइल ने जो बात की है ना वो बहुत ही एक की पॉइंट है, और वो ये है कि उन्होंने कहा कि lakshadweep को हम इंटरनेशनल डेस्टिनेशन बनाने के लिए और एक टूरिस्ट स्पॉट बनाने के लिए मदद करेंगे India की। ये ये कोई पहली दफा नहीं है कि उन्होंने ये बात की हो, यानी कि lakshadweep को जो है वो डेवलप करने के लिए इससे पहले भी India और इजराइल के बीच गुफ्तगू होती रही, ये बात चलती रही, क्योंकि इजराइल के पास ये कैपेसिटी है कि वो वहां पर जो खारा पानी है उसको ड्रिंकिंग वाटर, पीने के काबिल बनाने के लिए वो सब ये प्रोवाइड कर सकता है India को। तो अब उसने इस मौके पर ये क्यों कहा है, सोचने वाली बात यह है। इजराइल इस मौके पर यह बात इसलिए कह रहा है क्योंकि जिस वक्त भारत के वजीर आजम Narendra Modi साहब के खिलाफ ये जो अल्फाज इस्तेमाल किए गए उसमें इजराइल पपेट भी इस्तेमाल किया गया, तो उसमें Maldives के उन लोगों की तरफ से, मिनिस्टर्स की तरफ से जो इजराइल का बाकायदा नाम लेकर बात की गई थी, तो उसमें तो इजराइल शामिल हो गया फिर। तो इस वजह से इस वक्त इजराइल का इसके अंदर बोलना बहुत जरूरी था और वो बोला है।
तो दोस्तों आपने वीडियो देखा, मतलब कि ये फर्स्ट क्लिप में आपने देखा था कि जो पाकिस्तानी मज़े ले रहे थे Maldives मैटर पे, लेकिन ये भिखमंगे अपने आ, मतलब तीसरे अब्बू यानी कि चाइना के प्यार में इतने अंधे हो चुके हैं कि भाई इनको समझ में नहीं आ रहा, कुछ भी बोल रहे हैं। मतलब ये बोल रहे हैं कि भारत के आसपास जितने भी देश हैं वो भारत के हाथ से निकल चुके हैं, लेकिन ये भिखमंगे भूल चुके हैं Maldives आज भी भारत से मदद मांग रहा है। नेपाल को भी भाई India की ज़रूरत है, क्योंकि जो नेपाल है उसकी भी भारत एक तरीके से मदद ही कर रहा है भाई, उसकी बिजली खरीद के, बिजली लेके, इलेक्ट्रिसिटी लेके। बाकी दोस्तों इन भिखमंगों को अपने गिरेबान में झांक के नहीं देखना कि पाकिस्तान आज कहाँ पे खड़ा है। मतलब इनका कोई प्राइम मिनिस्टर किसी दूसरे देश में चले जाए या फिर अपने ही ब्रादर मुल्क जो इस्लामिक ब्रादर मुल्क हैं, अरब देश जो जितने भी देश हैं वहाँ पे भी जाते हैं, तो ये इनके प्राइम मिनिस्टर से वहाँ का जो भी सर्वे सर्वा होता है, मतलब कि प्रेसिडेंट हो या प्राइम मिनिस्टर हो, वो मुलाकात नहीं करता, क्योंकि उनको भी पता है कि भाई ये भिखमंगे यहाँ पे आए हैं तो किस लिए आए, सिर्फ भीख मांगने, और उसके अलावा इनके पास में कोई काम है नहीं। बाकी दोस्तों आपका क्या मानना है इस वीडियो के बारे में, अपनी राय comment में ज़रूर देना। वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना। फिर मिलती किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।